Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। अब देखो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करने वाले सर निफ्टी कल कैसे रह सकते हैं, क्या कल गैप अप ओपन हो सकता है, और आपने जो बोला था कि यहाँ पे निफ्टी में फॉल आ सकते हैं थर्टी डेज में, क्या वो स्टिल इंटैक्ट है, कौन से इंट्राडे स्टॉक है वो डिस्कस करेंगे। आप लोगों की क्वेरीज वो पार्ट टू में जरूर कवर करेंगे, ठीक है। बहुत सारे लोगों की क्वेरीज है सर आपकी analysis one of the best है, फाड़ू है। देखो हम लोगों ने आज जितने भी कॉल्स लिए थे, वैसे काफ़ी टाइम से हमारी एक्यूरेसी ऑलमोस्ट आप बोल सकते हैं हंड्रेड परसेंट है, या तो हंड्रेड परसेंट भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ज़्यादातर कॉल्स हमारे या तो सभी कॉल्स हमारे एक्यूरेट होते हुए दिखाई दी है, ठीक है। जैसे कि येस बैंक हो गया, आज जितने भी इंट्राडे थे वो भी एक्यूरेट थे, ठीक है। तो आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हैं। अब मुद्दे पे आते हैं। देखो सबसे पहला पॉइंट आपको फोकस क्या करना है, निफ्टी आज ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया, ठीक है। निफ्टी ने जो क्लोजिंग दी वो ऊपर की साइड थी, यानी कि क्लियर अंदाजा था कि शायद यहाँ पे डाउ जोन्स से पॉजिटिव न्यूज आ सकती है, और हुआ क्या, वो ही आता हुआ दिखाई दिया। आज यहाँ पे यूएस मार्केट के INFLATION डेटा आने वाले थे और INFLATION डेटा अनुमान थे उससे बेटर आए। जी हाँ, यूएस मार्केट में INFLATION कम होता हुआ दिखाई दिया, माना जा रहा था 7.3% INFLATION आएगा, 7.1% आता हुआ दिखाई दिया। इसकी वजह से डाउ जोन्स साढ़े आठ सौ पॉइंट गैप अप है, ठीक है। और एडजस्ट निफ्टी यहाँ पे कितना, करीब करीब एक परसेंट आपको गैप अप होता हुआ दिखाई दे सकता है, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे बैनर में क्या लिखा है, बुरे दिन आने वाले हैं क्या। देखो समझो बात को, पहले तो ये कंफ्यूजन आप दूर कर दो कि जो मैं लिख रहा हूं, ठीक है, वो गलत है, ठीक है। 90% चांसेस है सही होता है, ठीक है। समझो कैसे, मार्केट में जब INFLATION थे, ठीक है, लेकिन INFLATION यूएस मार्केट में ज्यादा था, इंडियन मार्केट में कम था। लेकिन आपको अभी जो स्टॉक्स में रैली दिखाई दे रही है वो किसकी वजह से है, तो कि फेड की जो रेट हाइक है, इंडियन मार्केट में जो रेट हाइक्स होते हुए दिखाई दिए, उसकी वजह से बैंक को, ठीक है, बैंक में प्रॉफिट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई होम लोन है, पहले छह परसेंट की थी, अभी यहाँ पे साढ़े नौ परसेंट की हो चुकी है। तो नए जो लोन अप्लाई करेंगे उनके लिए भी साढ़े नौ परसेंट होगी, पुराने वाले जो है उनका भी लोन का जो इंटरेस्ट होगा वो बढ़ गया होगा, ठीक है। इसकी वजह से इनका प्रॉफिट बढ़ता हुआ दिखाई देगा, समझ रहे हो। तो ये जो रेट हाइक्स हुए हैं इसकी वजह से बैंकिंग स्टॉक्स ऊपर जा रहे हैं। तो आप ये समझो कि ये जो अभी यहाँ पे INFLATION कम है, यानी कि अभी चांसेस है कि रेट हाइक शायद और ना हो। देखो सुनो ध्यान से, चांसेस है कि रेट हाइक और ज्यादा ना हो, और अगर यहाँ पे प्रॉपर मार्केट INFLATION काबू में आ गया 110%, ठीक है, या INFLATION कम हो गया, तो ऐसा भी हो सकता है रेट हाइक कम करने पड़ सकते हैं, यानी कि रेपो रेट जो प्राइस है, ठीक है, रेपो रेट है वो कम करना पड़ सकता है, और उसकी वजह से बैंक क्रैश हो सकते हैं। मैं वर्ड यूज कर रहा हूं क्रैश, ठीक है। आज किसी को समझ में नहीं आएगा, आप मतलब आज सभी यहाँ पे लोग धुन में बैठे हैं, ठीक है, डांस कर रहे हैं ऐसा लग रहा है।
Desvíes la mirada.
Quédate cerca de mí.
ओके ना, ऐसा ही डांस करता हुआ दिखाई दिया कि यस बैंक यहाँ पे सर ऊपर सर्किट मारी, पीएसबी बैंक तो रोज ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया है, रोज अपर सर्किट मारा है दस परसेंट दस परसेंट, लोग लोग की प्रॉफिट हो रही है, लोग की चांदी हो रही है, ठीक है ना। लेकिन लोग समझते नहीं है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे उनको समझना ही नहीं है, ठीक है। बहुत सारे रिटेल निवेशक होते हैं वो समझना चाहते भी नहीं है, ठीक है। जो लोग नेगेटिव बोलेंगे उसको अनसब्सक्राइब करके चले जाएंगे, मेरे भाई आप ही फंसोगे और कुछ है नहीं, ठीक है। अगर नहीं समझना आप ही फंसोगे। मैं ज्यादातर नेगेटिव नहीं बोलता, ठीक है, मैं पॉजिटिव बोलता हूँ क्योंकि मुझे पता है मार्केट कैसा है, क्लियर। तो ये चीजें किसके लिए पॉजिटिव हो सकती है? तो कि ये जो चीजें होंगी, INFLATION कम होगा, ये मिड कैप स्टॉक्स के लिए पॉजिटिव होंगे। सुनो ध्यान से, किसके? मिड कैप स्टॉक्स के लिए। तो अभी आप जो भाग रहे हैं ना बैंकिंग स्टॉक्स, आपका भागना आपको थोड़ा कम करना पड़ेगा, क्योंकि अगर फंसे तो बहुत खराब फंसोगे। और पीएस, जो पीएसयू बैंक्स होंगे वो तो लाइफ में ऊपर नहीं आएंगे, ठीक है। ये दस साल में एक बार होता है जब INFLATION बढ़ता है, ठीक है। तो आप ये समझो अभी पीएसयू बैंक का छोड़ने का टाइम आ चुका है, मिड कैप्स के अंदर घुसने का टाइम आ चुका है, ठीक है। आपको फोकस किस में करना है? आपको डिक्सॉन में फोकस करना है, इंडिया मार्ट जैसे स्टॉक में फोकस करना है, जहां पे INFLATION कम होगा तो प्रॉफिट बढ़ेगा। क्लियर? अब मुद्दे पे आते हैं। देखो हम लोग निफ्टी डिस्कस कर लेंगे यहाँ पे। सर कल कैसा हो सकता है? सर बहुत ज्यादा गैप अप दिखाई दे रहा है। सी समझो, अगर बहुत ज्यादा गैप अप है तो वेट कर लेना, ठीक है। गैप अप है डेफिनेटली हंड्रेड पॉइंट्स का अप्रोक्सीमेटली गैप अप है, वन एटीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड तक आ सकता है अगर यहाँ पे प्रॉपर देखने जाए, ठीक है, वन फिफ्टी पॉइंट्स में तो एटीन थाउजेंड सेवन फिफ्टी वैसे भी एक रेजिस्टेंस के नियर है एटीन थाउजेंड एट हंड्रेड पे, ठीक है। तो गैप अप में हमको कुछ खरीदना नहीं है, कुछ करना नहीं है, वेट एंड वॉच करना है। प्राइस एक्शन देख के हम लोग शॉर्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी गैप अप है, सस्टेन करना थोड़ा डिफिकल्ट हो सकता है। अगर थोड़ा गैप अप ओपन होगा तो फिर चांसेस है ऊपर जाएगा, क्लियर ना। तो रेजिस्टेंस अब क्या है आप ये समझ लो, मोटा मोटा यहाँ पे है रेजिस्टेंस, ये वाला रेजिस्टेंस है एटीन सिक्स फिफ्टी, अब ये उसके ऊपर ही ओपन होगा, ठीक है। तो अगर फॉल होगा मैक्सिमम एटीन सिक्स फिफ्टी तक यहाँ पे आता हुआ दिखाई दे सकता है। अब मान लो छोटा गैप अप होगा पचास साठ पॉइंट का तो आप यहाँ पे खरीद सकते हैं, ठीक है। बड़ा गैप अप ओपन होगा तो वेट कर लेना, अवॉइड कर लेना, ठीक है। प्राइस एक्शन देखिए हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं या खरीद सकते हैं, जो भी सपोर्ट पे है तो हम लोग खरीदेंगे, नहीं आए तो हम लोग बेचेंगे, ठीक है, सिंपल एज that. लेकिन मोटा मोटा ये समझो अगर फॉल करेगा एटीन सिक्स फिफ्टी तक मैक्सिमम फॉल आ सकता है, क्लियर। सर स्टेबल ओपन होगा तो क्या खरीदना है? हंड्रेड एंड टेन परसेंट आज का हाई क्रॉस करते ही एटीन सिक्स फिफ्टी तक के टारगेट, स्टॉप लॉस होना चाहिए एटीन फाइव नाइनटी का और एटीन सिक्स फिफ्टी तक के टारगेट। गैप डाउन ओपन होगा तो क्या करना है, तो वेट करना, प्राइस एक्शन लिख के हम लोग शॉर्ट करेंगे। कब शॉर्ट करना है आप लोगों को, तो मैं आपको लेवल्स बता देता हूँ शॉर्ट करने के लिए वैसे, और सपोर्ट क्या है उसके हिसाब से हम लोग शॉर्ट करेंगे। लेकिन आप ये समझो कि एटीन फाइव ट्वेंटी सपोर्ट है, अगर ये टूटा इसके नीचे सस्टेन किया तो फिर एटीन फोर फोर्टी तक मार्केट आ सकता है, ठीक है। तो इसके नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, पहले शॉर्ट नहीं करेंगे, ठीक है, बैंक निफ्टी बात करनी चाहिए। बैंक निफ्टी ने ऑल टाइम हाई लगाया, कल ये जा सकता है 44,100 अप्रोक्सीमेटली 200, जैसे कि मैंने लेवल्स बोले थे 200 के ऊपर जाना मेरे लिए भी कहना मुश्किल है। वैसे स्टॉक बैंक निफ्टी का भी डिफिकल्ट है, प्राइस एक्शन दिख के ट्रेड करेंगे। ठीक है, अगर little bit gap up open होता है तो आप यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। जैसे ही 44,000 क्रॉस करता है 44,200 के लिए आप ट्रेड कर सकते हैं। वैसे गैप अप लिटिल बिट होगा तो ओके, ज्यादा होगा तो वेट करेंगे। अगर गैप डाउन ओपन हो गया कोई भी रीजन की वजह से तो फिर 43,800 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे फॉर अ 43,600 तक के टारगेट। ठीक है, बातें समझ में? तो ये चीजें रिटेल इन्वेस्टर को फोकस करनी है, ट्रेडर्स को फोकस करनी है, लेवल्स फोकस करने हैं। अब बात करें जहां पे सबसे पहले इंट्राडे स्टॉक्स की। सबसे पहला इंट्राडे स्टॉक है MCX। समझो बात को, MCX ने एक रेंज ब्रेक की है 1600 की, स्टॉक ने मोमेंटम किया है। मैंने इसके ऑप्शन चेन डेटा देखे हैं, बहुत ज़्यादा कॉल राइटर्स एक्टिव है 1700 1800 के ऊपर, तो चांसेस है 1700 तक ये जा सकता है। 1650 के ऊपर जाते ही स्टॉक में एंट्री करेंगे, एक परसेंट का स्टॉप लॉस, एक परसेंट तक के टारगेट। सेकेंड स्टॉक हो चुका है LAURUS LAB. देखो LAURUS LAB ने पूरी दुनिया को तोड़ के फाड़ के नीचे आ चुका है, 400 का लेवल ब्रेक हो चुका है, यानी कि ये बंदा सुसाइड करने वाला है। कहां पे जाएगा? ठीक है, सुसाइड करने वाला है ये बंदा। ठीक है, 387 के नीचे हम लोग शॉर्ट करेंगे, लेकिन कल गैप अप है तो ये भी गैप अप ओपन हो सकते हैं। तो लेवल देख के, सुनो ध्यान से, लेवल देख के शॉर्ट करेंगे, जब तक ये लेवल टूटे नहीं तब तक शॉर्ट नहीं करेंगे। 387 के नीचे शॉर्ट करेंगे, एक परसेंट का स्टॉप लॉस, एक परसेंट तक के टारगेट। मेट्रोपोलिस, देखो मेट्रोपोलिस मैंने आपको यस्टरडे एज अ एस टी आपको बोला था कि शॉर्ट कर सकते हैं। यस्टरडे का जो लो है वही आज का लो है ऑलमोस्ट, तो 1349 के नीचे शॉर्ट करेंगे। स्टॉक में 1330, 1325 तक की टारगेट पॉसिबल हो सकता है। फोकस कीजिएगा, वॉच लिस्ट पर रखिएगा। चौथा आखिरी हो जाता है आईडीएफसी। देखो अब ये कल गैप अप ओपन हो सकता है बेस्ड ऑन the inflation, लेकिन अगर गैप अप ओपन हो गया 9:30 के बाद इंट्राडे हाई क्रॉस करता है, then हम लोग ट्रेड करेंगे, एल्स अवॉइड करेंगे। ठीक है, तो स्टॉक लेवल टूटते ही एक परसेंट का स्टॉप लॉस, एक परसेंट तक के टारगेट। ठीक है, इंट्राडे हाई क्रॉस करते हैं 9:30 के बाद तो हम लोग एक परसेंट का स्टॉप लॉस रखेंगे, एक परसेंट के टारगेट रखेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें आप रिटेल इन्वेस्टर को फोकस करनी है और I hope मेरा लॉजिक समझ में आया। अगर कोई गलत लगे कमेंट कर देना। और मैंने आपको ये भी बताया था कि निफ्टी ज़्यादा फॉल नहीं करेगा, तभी भी सही था, अभी भी मेरे हिसाब से मैं तो सही हूँ। ठीक है, आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। और व्हाट्सएप ग्रुप का ज्वाइन करना है, देखो भाई समझ लेना कि ऑलमोस्ट 1.5 ईयर्स से हमारी मेंबरशिप की प्राइस सेम है, eight hundred rupees per month. Next month हम लोग छोटी सी प्राइस इंक्रीज करेंगे हंड्रेड रुपीज़ पर मंथ की, यानी कि नाइन हंड्रेड पर मंथ हो जाएगा, ठीक है। अगर इंटरेस्टेड है तभी आप मेंबरशिप ले सकते हैं, ठीक है, या फिर हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ध्यान में ये रखना होगा, हमारे लिंक से Demat अकाउंट ओपन करोगे तो हमको बेनिफिट मिलेगा, हम आपको बेनिफिट प्रोवाइड करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।